नमस्कार, गुड इवनिंग। competitioncommunity के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आखिरी वीडियो एकदम अंधियार में शूट कर रहे हो, ठीक। तो बीच में कुछ समय था, उसमें हमारे यहाँ पे लाइटिंग का काम काफ़ी कुछ हो गया, जिसके कारण आपको इस वीडियो में कम से कम कंटेंट के साथ मैं भी दिख रहा हूँगा। हालांकि मेरे दिखने और नहीं दिखने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्यों? क्योंकि कंटेंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, शिक्षक नहीं। ठीक है, मेरी आवाज़ भी होगी तो भी चल जाएगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। बहरहाल ये तो डिबेट का टॉपिक है, कंटेंट इंपॉर्टेंट है कि टीचर, इसमें ना पढ़ते हुए हम लोग क्या करते हैं तो पहुँच जाते हैं अपने टॉपिक पर। तो देखिए, ये जो वीडियो है इसके माध्यम से ना 8 से लेके 16 मार्च तक का जो current affairs है उसमें बेसिकली एनालिसिस करेंगे। इस वीडियो को बहुत इंपॉर्टेंट है ये वीडियो देखना, आप लोग ज़रूर देखिएगा। इसमें ना मेंस से संबंधित, खासकर छत्तीसगढ़ की इकोनॉमी से संबंधित कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि मेंस में आ सकती हैं, सीधा उठ के मैं आपको बता दूंगा। क्लियर? बहरहाल अपन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको फिर से एक बार याद करा दूं, याद दिला दूं कि ये जो क्यूआर कोड है इसके माध्यम से आप हमारा जो एप्लीकेशन है competitioncommunity का नया एप्लीकेशन, उसको डाउनलोड कर सकते हैं। चाहें तो जाकर competitioncommunity गूगल प्ले में सर्च भी कर सकते हैं। ये जो एप्लीकेशन है ये एंड्रॉयड वाला है ना, ध्यान रखना भी फिलहाल आईओएस वालों के लिए अभी नहीं आया है। तो आप लोग क्या कर सकते हो, तो हमारा जो वेबसाइट है ना उससे देख सकते हो, कोई दिक्कत का बात नहीं। उस एप्लीकेशन को भी बहुत जल्द हम लेकर आ जाएंगे। सबसे पहले क्या करते हैं तो क्वेश्चंस जो कि लास्ट वीडियो में मैंने दिया था उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो नई दिल्ली में आयोजित हुआ था सेरेमनी फॉर स्कूल टीचर्स, और इसमें छत्तीसगढ़ की कौन से टीचर को अवार्ड मिला था आपको याद होगा, पूनम उर्मलिया जी को। आपको ध्यान होना चाहिए यार ये कि होली में ज़्यादा भुला गए हो, बिक्कट रंग खेले हो लगते कैसे। नेक्स्ट क्या है, मार्च 2022 में भारत सरकार के आवास और नगरीय मामले का जो मंत्रालय है उसके द्वारा social enterprises of garbage free city का जो नेशनल कॉन्क्लेव कहाँ आयोजित हुआ था, तो आपको ध्यान होगा इसका आयोजन कहाँ हुआ था, तो Raipur में। हैं आज के पहले टॉपिक पर। अब ये जो टॉपिक है वो है महिला मड़ई। महिला मड़ई ये एकदम प्री ओरिएंटेड टॉपिक है, मतलब प्री 80% इसका प्री में आने का चांस ज़्यादा है, 20% जो है ये किस में आ सकता है, तो मेंस में भी आ सकता है। ठीक है, चलिए अब समझते हैं कैसे। तो महिला मड़ई जो है इसका आयोजन Raipur में हुआ है, बीटीआई ग्राउंड में हुआ है। कब से कब तक, तो 5 मार्च 2022 से 8 मार्च 2022। तो पहला क्वेश्चन आ जाएगा, महिला मड़ई जो है उसका आयोजन कहाँ हुआ, तो आंसर क्या आया, Raipur. सेकंड क्वेश्चन आ जाएगा कि कब हुआ, तो 5 से लेके 8 मार्च 2022। ठीक है भाई। अब मान लीजिए मेंस में पूछेगा कि ये जो महिला मड़ई है इसका उद्देश्य या ऑब्जेक्टिव क्या था। क्लियर है ये? तो ये 30 वर्ड्स में क्वेश्चन आ सकता है पेपर नंबर 5 में। क्या ऑब्जेक्टिव था? तो हमारे जो स्टेट की खासकर महिला स्व सहायता समूह है, विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, उनके द्वारा तैयार किए गए बहुत से उत्पादक जो थे, या उत्पाद कहूँ, उत्पादक नहीं यार, उत्पाद, प्रोडक्ट्स, उसकी क्या करी गई, प्रदर्शनी लगाई गई, स्टॉल के माध्यम से इसे क्या किया गया तो सेल भी किया गया। क्लियर? तो महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त करने के लिए या इकोनॉमिक इंडिकेटर में विमेन एम्पावरमेंट के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट एक न्यूज़ है। तो पेपर 5 में आ सकता है 30 वर्ड्स में। इसके अलावा मेंस में ऐसे में अगर विमेन एम्पावरमेंट से संबंधित चीजें आती हैं तो उसमें भी आप इस फैक्ट को यूज कर सकते हैं। अब महिला मड़ई के समय ही क्या हुआ तो मैं आपको बताता हूं। 7/3/2022 इस दिन बीटीआई ग्राउंड पे ही हमारे मुख्यमंत्री, कौन है भाई मुख्यमंत्री, तो बताने की मेरी जरूरत है क्या? तो हमारे मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी, इन्होंने क्या किया, एक योजना की शुरुआत की। नाम क्या, कौशल्या मातृत्व योजना। ये सीधा आपको 30 वर्ड्स और 60 वर्ड्स, अगर आपने पेपर नंबर 5 जो है मेंस का, इसमें छत्तीसगढ़ का इकोनॉमी वाला जो सेक्शन है उसको अच्छे से स्टडी किया हो तो इन सभी योजनाओं को 30 वर्ड्स और 60 वर्ड्स में पूछते रहता है। तो सीधा उठ के ये 30 वर्ड्स या 60 वर्ड्स का क्वेश्चन बन सकता है कि ये योजना जो है वो क्या है। तो बहरहाल न्यूज़ पे पहले आते हैं, उससे पहले वायरलेस अकेलों गए बिकट नए वायर मोर गोड़ेच गोड़ में आते हैं, भगवान जाने क्या दुश्मनी है मेरे से। आप लोग मेरे कमेंट करके बताना, बाकी टीचर लोग भी ऐसी करते हैं कि अपने वीडियो में करके कि मेरे गोड़ में आता है ये वायर। हाँ, तो न्यूज़ ये थी कि 7 तारीख को, 7 मार्च 2022 को सीएम ने क्या किया, तो सीएम सर ने कौशल्या मातृत्व योजना जो है उसकी श-, उसका अरे सब ना एक एक करके ना अड़ंगा डालते हैं, शुभारंभ किया। क्लियर है? तो एक तो ये न्यूज़ हो गया। तो आपको प्री में पूछेगा कि ये कब इनॉग्रेट हुआ, किसने इनॉग्रेट किया, ये प्री का क्वेश्चन बन गया। अब मेंस का क्वेश्चन क्या बनता है, मेंस का क्वेश्चन बनेगा ये जो योजना है इसके क्या प्रावधान हैं या क्या उद्देश्य है, या ये योजना सीधा सीधा पूछेगा क्या है। 30 वर्ड्स या 60 वर्ड्स में, वंस अगेन पेपर नंबर 5 में छत्तीसगढ़ का इकोनॉमी वाला जो सेक्शन है उसमें। ठीक, तो सबसे पहले आप देखें ये जो योजना है ना, इस योजना के अंतर्गत अगर सेकंड बेटी हुई, द्वितीय पुत्री हुई, तो जो महिला हितग्राही जिसको ये द्वितीय पुत्री हुई है उसको क्या किया जाएगा, एक मुश्त मतलब एक बार में पांच हजार रुपए की सहायता राशि दी जाएगी। अब ये जो पांच हजार की सहायता राशि है इससे क्या होगा, तो जो बच्ची है उसके पालन में और उसकी शिक्षा में मदद हो सकेगी या मदद कर सकेगा ये जो अमाउंट है वो। तो कैसे, तो आर्थिक रूप से भाई बच्चे पालोगे उसको पढ़ाओगे तो क्या लगेगा, पैसे की जरूरत है। समझ में आया? तो ये जो पैसा मिलेगा उसको आप इन कामों के लिए आगे चलकर इस्तेमाल कर सकेंगे, पालन पोषण में या शिक्षा में। क्लियर है ये? तो बेसिकली अगर आ जाए मेंस में लिखने के लिए ये योजना जो है इसका क्या उद्देश्य है, तो उद्देश्य में आप बताइएगा कि बच्चियों के पालन और शिक्षा में मदद करने के लिए क्या किया जाता है। तो फिर द्वितीय पुत्री, फिर ये प्रावधान है, तो प्रावधान बाद में बताइएगा कि द्वितीय पुत्री के जन्म पर महिला हितग्राही को एकमुश्त पांच हजार रुपए दिए जाते हैं। उसके बाद अगर जगह बच जाए तो लिख देना शुभारंभ कब से हुआ है, तो <clears throat> सात तीन दो हजार बाईस भूपेश बघेल जी के द्वारा। क्लियर है? तो इस प्रकार से इसका आंसर जो है आप लिख पाएंगे। डन। तो I hope ये वाला न्यूज आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। तो छत्तीसगढ़ में एक लाख सत्तर हजार बच्चे जो हैं ये कुपोषण से मुक्त हो गए हैं। ये जो न्यूज़ है ना ये वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, लेकिन प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्यों? ये जो डेटा है ना, इस डेटा को आप ऐसे में बहुत आसानी से यूज कर सकते हो। स्वास्थ्य या हेल्थ से रिलेटेड ऐसे आ जाए और आपको पता है कि कम से कम एक ऐसे जरूर ऐसा आता है। ठीक है, तो हमारे यहाँ पर मैं आपको बता दूं, महिला और बाल विकास विभाग है, ये वजन त्योहार का आयोजन करता है। तो वजन त्योहार जो है ना लगभग वर्ष 2012 से इसका आयोजन जो है निरंतर हर वर्ष किया जा रहा है। ठीक है, तो जो विभाग है उसके आंकड़ों के अनुसार क्या पता चलता है, तो आंकड़े 2016 से 2022 तक के लिए गए हैं। तो आंकड़ों से ये पता चलता है कि कुपोषण की जो दर है छत्तीसगढ़ में वो पहले कितनी थी, 30.13%, ये घटकर 19.86% हो चुकी है। तो कितनी कमी आई है, 10.27% की गिरावट, 10.27% जो है ना उसकी गिरावट आई है कुपोषण में। बहुत इंपॉर्टेंट। तो कुपोषण की दर आपको 19.86 विभाग के अनुसार याद रखना है 2022 में। अच्छा, आपको पता होगा नेशनल फैमिली हेल्थ हेल्थ सर्वे, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 5, इसके भी आंकड़े आए हैं। और इसके आंकड़ों से क्या पता चलता है, छत्तीसगढ़ में इस सर्वेक्षण के अनुसार कुपोषण की दर कितनी है? तो 31.3%। कितनी है? 31.3%। राष्ट्रीय औसत मतलब भारत में एवरेज कितना है? तो 32.1%। तो भारत में जो राष्ट्रीय औसत है 32.1%, उससे छत्तीसगढ़ में कम है। क्लियर है कुपोषण। तो कुपोषण में कौन-कौन सा डेटा आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है? तो एक तो छत्तीसगढ़ के विभाग के अनुसार एक कितनी कमी आई है, दूसरा नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे ने कितना बताया है। ये तीन डेटा आप ऐसे में यूज कर सकते हो। अच्छा, अब एक चीज आपको और बता दूं, यहां पर थोड़ा सा वजन त्योहार के बारे में भी जान लो। इसमें क्या किया जाता है,
पाँच वर्ष तक।
के जो बच्चे होते हैं इनका वजन किया जाता है, ठीक, अलग-अलग कैटेगरीज में रखा गया है इनको, और उसके अनुसार जो है बताया जाता है कि ये बच्चे जो है कि कुपोषित हैं कि कम ऊंचाई वाले हैं, इस प्रकार से। ठीक है, नेक्स्ट तीन कैटेगरीज है बेसिकली ना। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा कि इस वजन त्योहार के माध्यम से ही क्या किया जाता है, तो 11 से 18 वर्ष के बीच की जो लड़कियां होती हैं उनमें क्या होता है, हीमोग्लोबिन का टेस्ट किया जाता है, ब्लड टेस्ट किया जाता है, जिससे पता चलता है कहीं इनको एनीमिया या खून की कमी तो नहीं हो रही है। इसके अलावा इनका बीएमआई, बॉडी मास इंडेक्स निकाला जाता है, ठीक है, जिसके माध्यम से यह भी पता चलता है कि हमारे शरीर में क्या है, फैट, फैट नापते हैं ना बीएमआई से, तो फैट, मोटापा, ठीक, इसके बारे में जानकारी हो जाती है। क्लियर है? तो ये तो वजन त्योहार जो है इसका मैंने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बताया, खाली बेसिकली आपको ध्यान में रखने के लिए कि वजन त्योहार क्या था। अच्छा, काम का कौन-कौन सा डेटा है तो फिर से एक बार हाईलाइट कर देता हूं। तो एक 30.13 से घटकर कितना हो चुका है, 19.86, कितनी कमी हुई है तो 10.27। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के अनुसार छत्तीसगढ़ में कितना है, 31.3। ये चार डेटा याद रख लोगे, इसको याद नहीं रखोगे कितने से कम हुआ तो भी चलेगा, कम से कम तीन को याद रख लेना, ठीक है। अच्छा, अब 6 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं उनमें जो कुपोषण है और एनीमिया है, और 15 से 49 वर्ष की आयु की जो महिलाएं हैं उनमें जो एनीमिया है उसे खत्म करने के लिए और कुपोषण, सॉरी पोषण जो है, कुपोषण नहीं, पोषण का स्तर उसमें सकारात्मक सुधार करने के लिए, मतलब पोषण को बढ़ाने के लिए, न्यूट्रिशन जो है उसको क्या करने के लिए, इंक्रीज करने के लिए 2 अक्टूबर 2019 से मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान जो है उसको आरंभ किया गया है। ये अपने आप में जो लास्ट पैराग्राफ है ना, ये एक क्वेश्चन है फिर से पेपर नंबर 5 के लिए। तो पेपर नंबर 5 छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था या जो इकोनॉमी है उसमें फिर से आपको 30 वर्ड्स में या 60 वर्ड्स में एक योजना पूछ सकता है, नाम है क्या, तो मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान। तो बताना कि 2 अक्टूबर 2019 से ये आरंभ हुई है और राज्य में 6 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं उनमें जो कुपोषण और एनीमिया है और 15 से 49 की आयु की जो महिलाएं हैं उनमें जो एनीमिया है उसको ख़त्म करना है और पोषण या न्यूट्रिशन का जो स्तर है, लेवल है, उसमें पॉजिटिव चेंजेस लाने हैं, सकारात्मक सुधार लाने हैं, इसलिए इस योजना को चालू किया गया है। अपने आप में सीधा 30 या 60 वर्ड्स का ये क्वेश्चन है, तो इसको ध्यान में रखेंगे। नीचे कुछ नहीं, जो कटा हुआ दिख रहा है ये वही क्वेश्चन है जो मैंने आपको बताया। मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, 30 या 60 वर्ड्स में आप इस क्वेश्चन को क्या कर लेंगे, तो रेडी कर लेंगे। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्या है, तो हमारे यहाँ पर जो स्टेट पुलिस एकेडमी है, राज्य पुलिस एकेडमी और पुलिस प्रशिक्षण स्कूल है, उसको यूनियन होम मिनिस्टर ट्रॉफी मिली है। ठीक है, अब ये जो यूनियन होम मिनिस्टर ट्रॉफी है किसके द्वारा दी जाती है, तो हमारे यहाँ यूनियन होम मिनिस्ट्री के द्वारा, केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा इस ट्रॉफी को दिया जाता है। आप सभी को पता होगा जो स्टेट पुलिस एकेडमी कहाँ पर है, चंदखुरी Raipur जिले में, और इसका नामकरण किसके नाम से किया गया है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम से। तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस राज्य पुलिस एकेडमी चंदखुरी जो है, वहां पर गैजेटेड जो अधिकारी हैं, राजपत्रित जो अधिकारी हैं, उनके प्रशिक्षण के लिए वर्ष 2019-20 के लिए, और पुलिस का जो प्रशिक्षण स्कूल है, ट्रेनिंग स्कूल है, कहां पर, राजनांदगांव में। यहां पर जो नव आरक्षक, नए आरक्षक कांस्टेबल्स जो हैं, उनकी प्रशिक्षण के लिए कौन से वर्ष 19-20 और 20-21 के लिए होम मिनिस्टर ट्रॉफी इन्हें दी जा रही है। क्लियर है ये? तो स्टेट पुलिस एकेडमी ये तो समझ गए 2019-20, ठीक है। और पुलिस ट्रेनिंग स्कूल कहाँ पे, राजनांदगांव, 19-20 और 20-21 के लिए। ये कांस्टेबल्स और ये गैजेटेड ऑफिसर्स की ट्रेनिंग के लिए इनको क्या दिया जा रहा है, तो यूनियन होम मिनिस्टर <clears throat> जो है उसकी ट्रॉफी दी जा रही है। ठीक है ना, यूनियन होम मिनिस्टर ट्रॉफी दी जा रही है। ठीक है भाई, इसके अलावा ध्यान रखना कुछ लोगों का नाम। पहली है सुश्री गायत्री सिंह, दूसरे हैं नजमुस साकिब, तीसरे हैं चित्रसेन सिंह खरसन, पूरा नाम चित्रसेन सिंह खरसन। तो इनको क्या किया जा रहा है ना, वर्ष 2019 के लिए असाधारण आसूचना कुशल पदक, आसूचना मतलब इंटेलिजेंस, तो बेसिकली ये एक ऐसा पदक या अवार्ड है जिसको बेसिकली क्या किया जाता है, तो स्टेट पुलिस या सीआरपीएफ जो है ना, उसका जो इंटेलिजेंस विंग होता है उसके लोगों को या उसके जो आ, जो उस विंग में काम करते हैं उन लोगों को दिया जाता है। तो 19 के लिए गायत्री सिंह, नजमुस साकिब, चित्रसेन सिंह खरसन को दिया गया है। और 21 के लिए आपको ध्यान रखना है केसरी नंदन और राम श्रृंगार यादव को यही असाधारण आसूचना कुशलता पदक जो है वो प्रदान किया गया है। अब टॉपिक का रेलेवेंस अगर आप देखोगे तो सीधा प्री का है। आपको पूछेगा कि ये जो यूनियन होम मिनिस्टर ट्रॉफी है निम्न में से किसको मिली है, किसको नहीं मिली है। तो पहले तो याद रखना स्टेट पुलिस एकेडमी है, स्टेट ट्रेनिंग स्कूल कहाँ का है, राजनांदगांव। एक क्वेश्चन बन गया। उसके बाद पूछ सकता है कि असाधारण आसूचना कुशल पदक, ये जो पदक है ये किसको किसको मिला है, तो नाम से पूछेगा 2019 के लिए किसको मिला था, उसके बाद 2021 के लिए। तो ये जो पॉइंट है ये इंपॉर्टेंट है, और यहाँ पर नाम इंपॉर्टेंट था, वर्ष इंपॉर्टेंट था। क्लियर है ये? तो इतने क्वेश्चंस जो है वो प्री में बन सकते हैं इस टॉपिक से। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। तो आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22, देखिए आर्थिक सर्वेक्षण जो है वो अपने आप में लगभग पौने चार सौ पेज का एक मोटा सा डॉक्यूमेंट है, जिसका आप जानते हैं कि ऑलरेडी मैंने क्या कराया था, तो एक मैराथन क्लास कराया था। आगे चल के भी छात्र हित में बहुत सारी चीज़ें इससे संबंधित हम करेंगे, कैसे करेंगे क्या करेंगे वो आपको समय पर बता दिया जाएगा। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं, बेसिक फैक्ट्स हैं जो कि इस बार अगर आप मेंस लिख रहे हो तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जानना। इसमें से सीधा मेंस में क्वेश्चन बन जाता है, साथ ही ये सीधा उठ के प्री में भी आ जाते हैं। क्या फैक्ट है देखते हैं। तो स्थिर भाव पर, स्थिर भाव मतलब ये बेस ईयर की बात हो रही है, इस पर 2021-22 में जो जीएसडीपी है वो अनुमानित 2,78,496 करोड़ है। लास्ट ईयर कितनी थी, 2021 का क्विक एस्टिमेट एक सर्वे में तो 2,49,683 करोड़। क्लियर है ये? तो लगभग अनुमानित वृद्धि कितनी दर्शा रहा है, तो 11.54%। आप डेटा को याद कैसे रख सकते हो, इसको आप याद रख सकते हैं 2.49 लाख करोड़, इसको याद रख सकते हो 2.78 लाख करोड़। क्लियर है? तो स्थिर भाव पे 21-22 में अनुमानित कितना है, 2.78 लाख करोड़। 2020-21 में कितना था, 2.49 लाख करोड़। क्लियर है ये? तो 2.78 लाख करोड़ जो है अब अनुमानित है, तो लगभग कितनी वृद्धि बता रहा है, तो 11.45% की वृद्धि कैसा है, अनुमानित है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, नेक्स्ट आपको मैं बताता हूं, हमारे यहां पर अगर आप अर्थव्यवस्था के क्षेत्र देखो तो आपको पता होगा कि बेसिकली हम तीन प्रकार के क्षेत्रों की बात करते हैं। एक है प्राथमिक या प्राइमरी सेक्टर, दूसरा द्वितीयक या सेकेंडरी, तीसरा तृतीयक टर्शरी, इसी सेवा भी बोल देते हैं।
अब प्राथमिक में क्या आता है, तो ऐसे क्षेत्र जहां पर हम सीधा नेचुरल रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो फसलें, पशुपालन, वनोद्योग, मछली पालन, <coughs> खनन, उत्खनन। फसलें मतलब क्रॉप्स, पशुपालन एनिमल हस्बेंड्री, वनोद्योग तो आप इसमें क्या लिख सकते हैं, सीधा सीधा फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज, मछली उद्योग फिशरीज, खनन उत्खनन माइंस एंड क्वेरी। द्वितीयक विनिर्माण मैन्युफैक्चरिंग, विद्युत गैस जलापूर्ति electricity gas and water supply, निर्माण कंस्ट्रक्शन। तृतीयक में क्या आ जाता है, तो कम्युनिकेशन, तो संचार हो गया, कम्युनिकेशन प्रसारण मतलब ब्रॉडकास्टिंग, वित्तीय सेवा फाइनेंशियल सर्विसेज, लोक प्रशासन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और अन्य सेवाएं। ठीक, यहां तक तो सब जानते ही होंगे। एक चीज बस आपको ध्यान में रखना है, वो ये है कि अगर खनन उत्खनन क्षेत्र को मैं प्राथमिक से उठाऊं और यहां पर रख दूं, मतलब कहां आ जाए, तो ये खनन उत्खनन यहां आ जाए, यहां से मैंने हटा दिया, तो ये जो बच गया चार, अब ये कहलाता है क्या, कृषि और संबद्ध सेवा, एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर। अब ये जो है पूरा का पूरा ये कहलाता है क्या, तो ये कहलाता है उद्योग या इंडस्ट्रियल सेक्टर, और इसे तो हम सेवा क्षेत्र कहते हैं। तो इकोनॉमिक सर्वे की जब आप पढ़ाई करेंगे ना, तो जनरली आपको कृषि एवं संबद्ध दिया होगा, उद्योग और सेवा, इन तीन सेक्टर्स की बात होती होगी या होगी। क्लियर है? तो अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं आप लोग को बता देता हूँ कि कृषि, कृषि और संबद्ध जो क्षेत्र है उसमें कितनी वृद्धि अनुमानित है 2021-22 के लिए, तो 3.88%। जो उद्योग क्षेत्र है उसके लिए 15.44% अनुमानित है, सेवा क्षेत्र के लिए 8.54% अनुमानित है। ये सब सीधा प्री का क्वेश्चन है, ये पॉइंट जो है ना सीधा पूछेगा आपको प्री में कितना अनुमानित है करके। ठीक है, अच्छा यहां पर हमने क्या देखा, कितनी वृद्धि हो रही है। अब वृद्धि के बाद योगदान देखें तो वही 21-22 में कितना योगदान अनुमानित है। तो जीएसडीपी में योगदान अगर देखें ना, तो सबसे पहले कृषि जो क्षेत्र है, कृषि एवं संबद्ध एग्रीकल्चर एंड एलाइड, उसका योगदान लगभग 16.73% होगा ऐसा अनुमानित है। वैसे ही उद्योग जो है 50.61% होगा, इसका योगदान ऐसा अनुमानित है। और सेवा जो है 32.66% होगा, उसका योगदान ऐसा अनुमानित है। तो 16.73, 50.61 और 32.66%, तो ध्यान रखना है। फिर प्रति व्यक्ति आय, तो प्रति व्यक्ति आय मैंने आपको बताया था या तो जीएसडीपी ले लो या एनएसडीपी ले लो, इसको किससे, तो जनसंख्या या पॉपुलेशन से डिवाइड करते हैं तो क्या आ जाता है, प्रति व्यक्ति आय। तो प्रति व्यक्ति आय जो है इसका सही मापदंड हम एनएसडीपी जो है उसको मानते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें डेप्रिसिएशन को ऑलरेडी हम हटा चुके होते हैं। तो एनएसडीपी और खासकर प्रचलित भाव, तो एनएसडीपी और प्रचलित भाव जो वर्तमान वर्ष के भाव हैं उसके आधार पर क्या हुआ था ना, तो हम दो चीज़ों की बात करेंगे, मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं ये। तो सबसे पहले वर्ष 2020-21 का क्विक एस्टिमेट मतलब क्या होता है, आपने मान लीजिए अनुमान लगाया किसी एक सेक्टर का, बस उसे कह देंगे, जल्दी से निकाल लिया तो क्विक एस्टिमेट, एकदम आसान भाषा में बता दिया हूं, ठीक है। तो वो एक लाख पाँच हजार सात सौ अठहत्तर, one zero five seven seven eight था। और बीस इक्कीस में कितना अनुमानित है, अब देखो बीस सॉरी बीस इक्कीस नहीं यार, इक्कीस बाईस, इक्कीस बाईस में कितना अनुमानित है, तो एक लाख अट्ठारह हजार चार सौ एक रुपए। अब इक्कीस बाईस का क्विक एस्टिमेट सिर्फ अनुमान है, ये ये त्वरित अनुमान नहीं है। जब ये वर्ष बीत जाएगा, जब अगला इकोनॉमिक सर्वे आएगा, यहाँ पे बाईस तेईस होगा, तब इस वर्ष का हम क्विक एस्टिमेट निकाल सकेंगे। क्लियर है? तो इक्कीस बाईस में अनुमानित कितना है, एक पंद्रह चार सौ एक, आपको सॉरी एक अट्ठारह चार सौ एक ना, तो आपको ये डेटा याद रखना है, इस बार कितना अनुमानित है, एक अट्ठारह चार सौ एक, एनएसडीपी प्रचलित भाव, ठीक है, जो कि पिछली जो वर्ष है उसकी तुलना में कितना ज़्यादा है, 11.93। तो प्रति व्यक्ति आय पिछले वर्ष की तुलना में अनुमान हम कर रहे हैं कि 11.93% बढ़ जाएगा। जीएसडीपी 11.54% बढ़ेगा ऐसा अनुमान किया है हमने, और इसको 11.93% बढ़ेगा ऐसा अनुमान किया है, तो ध्यान रखेंगे आप। क्लियर है ये? अच्छा, तो मैंने आपको बताया ये सभी जो फैक्ट है ये अपने आप में प्री का एक क्वेश्चन है। आपने देखा था कैसे इस बार पूछ ही दिया था प्री में, हालांकि उस आंसर को सही नहीं लिया था, बड़ा डिबेटेबल है वो कि छत्तीसगढ़ में किस क्षेत्र का अनुमान सबसे ज़्यादा है कम है करके एक स्टेटमेंट था, और एक स्टेटमेंट में सीधा मैच दी कॉलम वाला क्वेश्चन था एक में, जिसमें कि आपको मैच करके बताना था किसका कितना योगदान था करके, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए मानसिक रूप से तैयार रहें। अगर मेंस लिख रहे हैं तो 30 या 60 वर्ड्स के क्वेश्चन के लिए भी तैयार रहें। पेपर नंबर 5 में सीधा पूछता है कि आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार स्थिर भाव पर कृषि, उद्योग, सेवा क्षेत्र जो हैं उनमें कितनी वृद्धि अनुमानित है, साथ में उनका कितना योगदान है। तो ये दोनों क्वेश्चन बन सकते हैं, कितना योगदान है, कितनी वृद्धि अनुमानित है। फिर आपको पूछ सकता है कि 21-22 के लिए छत्तीसगढ़ में जो प्रति व्यक्ति आय है वह कितनी अनुमानित है, ये 30 वर्ड्स का एक क्वेश्चन बन जाएगा। क्लियर है ये? तो हमने इसमें से क्वेश्चन देख लिया, इसमें से देख लिया। अच्छा, यहाँ पर प्रति व्यक्ति आय जो है इसका रिसेंट ट्रेंड पूछ सकता है, तो आप बताना भाई कि कितनी वृद्धि अनुमानित है। जीएसडीपी जो है इसका डेटा पूछ सकता है, ट्रेंड पूछ सकता है, तो बताना कितनी वृद्धि जो है वो अनुमानित है। तो इसे एक स्लाइड से 5 से 6 क्वेश्चन जो है बहुत आसानी से बन सकते हैं। चलिए, ये भी बता ही चुका हूं आप लोग को, आगे बढ़ते हैं। अब छत्तीसगढ़ जो है ना, उसके राजनांदगांव जिला में ग्राम है, नाम है सोने सरार। यहाँ पर एक आस्था संकुल संगठन है। इसको उत्कृष्ट कार्य के लिए क्या किया गया है तो भारत सरकार जो है उसने आत्मनिर्भर संगठन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है। क्लियर है? अपने आप से देखोगे तो ये कैसा है तो थोड़ा सा प्री ओरिएंटेड ज्यादा है। ठीक है। अच्छा, अब इसे कितने ग्राम पंचायत जिले हैं तो जुड़े हैं तो 17। कितने स्व सहायता समूह जुड़े हैं, महिला स्व सहायता समूह तो 443 <coughs> और कितनी ग्रामीण महिलाएं जुड़ी हैं तो 4842। क्लियर है? तो कम से कम महिलाओं की संख्या तो याद रखना 48, 42 इतनी ग्रामीण महिलाएं इस संगठन से जुड़ी हैं या सदस्य हैं। अब ये जो संगठन है ये क्या करता है तो इसने क्या प्रेरित किया कि लगभग इसके क्षेत्र में आने वाले जो 2300 परिवार हैं, ग्रामीण परिवार, उनको क्या किया जाए, प्रोत्साहित किया जाए कि वो किचन गार्डन जो है उसको बनाएं। किचन गार्डन मतलब अपने किचन में जो भी आप सब्जी इस्तेमाल कर रहे हैं, जो भी चीज़ों को इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर उसको उगा सके तो ठीक है। तो सब्जी उत्पादन के लिए क्या किया जाए तो प्रेरित किया जाए, किसके माध्यम से, किचन गार्डन के माध्यम से। अच्छा, इसके लिए क्या किया गया है तो 605, 605 जो फैमिलीज या परिवार हैं, तो जो बाजार मूल्य है उससे कम दर पर उन्नत सब्जियों के बीज, तो ऐसे उन्नत बीज है जिनमें उत्पादकता कैसे रहेगी या प्रोडक्टिविटी बहुत अच्छी रहने वाली है। साथ ही क्या कर रहे हैं तो ये जो संगठन है उसने महिलाओं को कोविड नाइन्टीन के बारे में भी जागरूक करने का काम किया है। तो आपको पता है कोविड नाइन्टीन जो है उससे रिलेटेड बहुत सारे मिथ हैं, लोग अलग-अलग चीज़ों को लेके मनगढ़ंत जो है कहानियाँ इसके बारे में बनाते रहते हैं, तो लोगों में इसके खिलाफ जागरूकता जो है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्लियर है? तो टॉपिक प्री ओरिएंटेड था कि कौन सा अवार्ड मिला है, किसको अवार्ड मिला है, ठीक है। इसके अलावा इसको आप ऐसे में यूज़ कर सकते हो, अगर स्वास्थ्य संबंधित ऐसे आ जाए तो बताना हमारे यहाँ पर कौन सी संस्था है उसने महिलाओं को किस डिसीज के बारे में जागरूक करने का काम किया है। चलिए अब नेक्स्ट, तो छत्तीसगढ़ में मधुलिका जो रामटेके जी हैं उनको नारी शक्ति पुरस्कार मिला है। तो मधुलिका रामटेके जी के बारे में मैं आपको बता दूं कि इन्होंने माँ बमलेश्वरी बैंक की स्थापना की, जिसकी वर्तमान में 5372 ब्रांचेस हैं। समझ में आया? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर क्या किया गया तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी इन्होंने इनको अवार्ड दिया। क्यों? क्योंकि इन्होंने महिला सशक्तिकरण की दिशा में बहुत असाधारण कार्य किया। तो ये जो बैंक है ना, इसको चलाते हैं और मेंटेन सिर्फ और सिर्फ महिलाएं करती हैं। तो पूरा कामकाज वहाँ पर महिलाओं के द्वारा किया जाता है। देखो महिला सशक्तिकरण के दिशा में कितना बड़ा कदम है, 5372 ब्रांचेस। ठीक है, देश भर में 29, 29 महिलाओं को मिला है ये। ठीक, अब मधुलिका रामटेके जी हैं, वो क्या है तो एक सामाजिक कार्यकर्ता है जो कि क्या है, घरेलू रूप से प्रताड़ित जो महिलाएं हैं उनकी भलाई का काम करती हैं और उनको वर्ष 2021 के लिए नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, अब देखिए ये आपके ऐसे के लिए हो सकता है, महिला सशक्तिकरण से संबंधित ऐसे आ जाए तो। उसके अलावा सीधा प्री में क्वेश्चन आ सकता है कि इनको मिला है, किस वर्ष के लिए मिला है। ठीक है, तो दो चीजें आप यहां से एक्सट्रैक्ट करके रख सकते हैं। नेक्स्ट क्या है देखते हैं। तो एनटीपीसी लारा जो है उसको क्या मिला है, तो सेफ्टी इनोवेशन नेशनल अवार्ड 2021। तो सेफ्टी कन्वेंशन हुआ था 18वां, कहाँ पर, नई दिल्ली में। यहाँ पर institution of engineer safety and quality forum जो है नई दिल्ली का, उसने छत्तीसगढ़ जो है उसके रायगढ़ जिले में जो एनटीपीसी लारा है उसको सेफ्टी इनोवेशन अवार्ड दिया है 2021 के लिए। तो बेसिकली यहाँ पर एनटीपीसी लारा में जो इनोवेटिव सुरक्षा प्रबंधन है, मैनेजमेंट है, सेफ्टी मैनेजमेंट, उसकी प्रणाली को लागू किए जाने के लिए क्या हुआ है, एनटीपीसी लारा को ऊर्जा क्षेत्र एनर्जी सेक्टर की श्रेणी में पुरस्कार दिया गया है। अब ये जो Lara super thermal power station है छत्तीसगढ़ का, सीधा जान लो ये रायगढ़ जिले के कौन से गांव में है लारा। अभी स्थापित क्षमता कितनी है तो 1600 मेगावाट है और 800 मेगावाट का सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी जो है इस संयंत्र की प्रमुख विशेषता है। तो सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी एक ऐसी टेक्नोलॉजी होती है जिसमें कि कम कोयला जो है उसके इस्तेमाल से भी जल को क्या किया जा सकता है, गर्म किया जा सकता है, किसमें, तो बॉयलर में। क्लियर। तो बेसिकली होता कुछ नहीं है, आप समझ जाओ कि ये थर्मल पावर स्टेशन है। थर्मल पावर स्टेशन है मतलब क्या किया जाएगा, तो बॉयलर में पानी को गर्म किया जाएगा और जो स्टीम बनेगा वो किसको चलाएगा, तो स्टीम चलाने वाला है टरबाइन को। टरबाइन से फिर आगे जनरेटर कनेक्टेड होगा, बिजली मिलेगी। तो बॉयलर जो है उसमें पानी को गर्म किसके माध्यम से किया जा रहा है, तो यहाँ पर कोयले के माध्यम से किया जा रहा है। तो ये जो टेक्नोलॉजी अपन लगा देंगे ना सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी, तो कम कोयले के यूज़ करके या कम कोयला भी यूज़ करके हम पानी को अच्छी तरीके से गर्म कर सकेंगे। क्लियर है। अच्छा, एनटीपीसी अगर आप बात करें तो छत्तीसगढ़ में कितने हैं भाई, तो ये देख लो। सबसे पहले कहाँ पर आया था, तो एनटीपीसी आया था जमनी पाली कोरबा में। थोड़ा सा पेन जो है ज़्यादा मोटा चल रहा है। 78 में आया, 83 में उत्पादन चालू हुआ, 2600 मेगावाट की कैपेसिटी। उसके बाद सेकंड एनटीपीसी कहाँ पर, तो ये आया एनटीपीसी सीपत, कहाँ, बिलासपुर में। तो 2002 में ये बना या कहूँ स्टैब्लिश हुआ। 2008 जो है उत्पादन चालू हुआ, 2980 मेगावाट का कैपेसिटी है, ठीक है। और फाइनली एनटीपीसी लारा 2013 2014 ऐसा बहुत सा डेटा आपको मिलेगा, ठीक है, कि कब स्टैब्लिश हुआ ये। 14 मान लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, झगड़ने मत लग जाना इसमें। उत्पादन तो 2017 से उत्पादन चालू हो चुका है। वर्तमान में स्थापित उत्पादन क्षमता कितनी है तो 1600 मेगावाट है। वैसे तो इसकी पूरी क्षमता कितनी है तो ये 4000 मेगावाट होने वाली है, तो ध्यान रखेंगे आप, क्लियर है ना। ये तीनों एनटीपीसीज को आपको ध्यान में रखना है, ठीक। अगर बात करें इस टॉपिक के रेलेवेंस की तो प्री ओरिएंटेड ज़्यादा है, पूछेगा किसको मिला है अवार्ड करके <coughs> तो आप बता दीजिएगा कि अवार्ड जो है सेफ्टी इनोवेशन के लिए एनटीपीसी लारा को मिला है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब आगे क्या है, मैनपाट महोत्सव 2022, तो 11, 12 और 13 मार्च 3 दिन। सरगुजा जिला आपको पता ही है, और इसमें मैनपाट लास्ट वीडियो में मैंने मैनपाट के बारे में काफ़ी चीज़ों को बताया था। यहाँ पर क्या हुआ है, मैनपाट महोत्सव कौन से जलाशय के पास, तो नाम है रोपा खार। अब आपको पता है पीएससी प्री अगर आप दे रहे हो तो हर बार पीएससी एक ऐसा नया चीज़ ढूंढ के लाता है और उसको पूछता है कि ये कौन से जिले में, चाहे वो मंदिर हो, चाहे वो पर्वत हो, पठार हो, जलाशय हो, नदी हो। और उसके बाद क्या होता है, हम लोग अकबका जाते हैं कि ये दादा कहाँ लागे करके। तो इस बार याद रखना, रोपा खार पूछे जलाशय कहाँ है तो सरगुजा मैनपाट ध्यान में आना चाहिए, ठीक है। अच्छा, अब ये जो महोत्सव है ना, इसकी शुभारंभ किसने की थी, तो संस्कृति मंत्री कौन है, अमरजीत भगत जी हैं, इन्होंने की। बहुत सारे स्थानीय कलाकार थे वहां पर। समापन के अवसर पर क्या किया गया, तो अंबिकापुर में सी मार्ट। अब सी मार्ट क्या है, तो ये छत्तीसगढ़ सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है जिसमें क्या किया जाएगा, तो हमारे राज्य में उत्पादित बहुत सारे कंज्यूमर गुड्स के अलावा बहुत सारे कृषि सामग्री जो है उसको एक जगह पर रखकर क्या किया जाएगा, तो विक्रय किया जाएगा या सेल। जैसे डी मार्ट जानते हो ना, वैसी सरकार बनाएगी सी मार्ट। क्लियर है ये। तो पहला सी मार्ट छत्तीसगढ़ का कहाँ पर आ रहा है, तो ध्यान रखना अंबिकापुर में ना आ गया है, चालू हो गया है, ठीक। इसका क्या किया गया, शुभारंभ। और साथ ही एक गोठान है, नाम है क्या, सुहागा। तो सुहागा गोठान में ह्यूमिक एसिड का निर्माण, इसकी इकाई जो है उसका क्या किया गया, तो शुभारंभ। तो समापन के अवसर पर अंबिकापुर में सी मार्ट, ठीक है। और दूसरा ह्यूमिक एसिड निर्माण कहां पर, तो ये यूनिट है सुहागा गौठान, इसका शुभारंभ किया गया है। न्यूज़पेपर में डेट्स देखोगे ना तो बहुत अलग-अलग है। 16 तारीख के पेपर में भी दिया है कि सी मार्ट जो है अंबिकापुर में इसका क्या हुआ है, उद्घाटन हुआ है करके। करंट जब मैं देख रहा था तो सीधा लिखा था कि समापन के अवसर पर, तो समापन जो है वो 11 से 13 हुआ है, तो सीधा सी बात है समापन क्या होगा, 13 तारीख मानेंगे अपन। क्लियर है। हालांकि डेट वाइज मुझे नहीं लगता कि पूछेगा कभी कि किस डेट को हुआ था करके, आप इतना ध्यान रखना कि पहला सी मार्ट कहाँ, तो पहला सी मार्ट अंबिकापुर में, ठीक है, तो ध्यान रखना। अच्छा, ह्यूमिक एसिड के बारे में मैं आपको बताता हूँ कि ह्यूमिक एसिड जो है एक ऐसा एसिड है जिसको जब हम मिट्टी या मृदा में मिला दें तो प्रोडक्टिविटी उस मृदा की या उत्पादकता जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। इसके लिए क्या किया है, इसको निर्माण करने के लिए एक इकाई जो है उसका शुभारंभ किया गया है, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ से ये जो टॉपिक है वो कैसा है, प्री ओरिएंटेड है। ये जो लास्ट है सी मार्ट, इसको आप इकोनॉमी से संबंधित अगर कोई ऐसा है छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था से तो ले सकते हो। ह्यूमिक एसिड निर्माण जो है इसको कृषि या एग्रीकल्चर से संबंधित अगर एसिड, ऐसे आए, एसिड आए बोल रहा हूँ मैं भी, ऐसे आए तो भी ले सकते हो। या कृषि क्षेत्र में कभी भी कोई भी क्वेश्चन आए जिसमें कृषि क्षेत्र में हमारे यहाँ पर क्या इनोवेशन हो रहा है, ऐसा कुछ क्वेश्चन अगर आ जाए पेपर 5 में तो भी आप ह्यूमिक एसिड जो है उसके निर्माण की बात को लिख सकते हैं। नेक्स्ट, एशिया का सबसे बड़ा समुद्री फॉसिल पार्क मनेन्द्रगढ़ में बनेगा। तो आज का दिन 21 मार्च को ही क्या होगा, तो आज है वर्ल्ड फॉरेस्ट डे और इस दिन मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी क्या करेंगे, इस मरीन फॉसिल पार्क की नींव रखेंगे। कहां पर रखेंगे, तो मनेन्द्रगढ़ भी मैं आपको बता दूंगा। तो बेसिकली दो नदियां हैं, एक हसदेव और उसकी सहायक है हसिया। तो ये दोनों जो है जहां पर मिल रही हैं, आमा खेरवा इलाके में मिलती है, मनेन्द्रगढ़ से लगा छू है, उसी के अंदर ही बोल सकते हैं आप, ठीक है। तो लगभग 1 किलोमीटर पे <laughs> इस क्षेत्र को विकसित किया जाएगा, ठीक है। अब इसकी जानकारी इस आमा खेरवा क्षेत्र में समुद्री फॉसिल्स होने की, ये तो 2012 में हो चुकी थी। 2015 में लखनऊ में बीरबल साहनी इंस्टीट्यूट है पेलियो साइंसेस का, उसने यह भी बताया था, पुष्टि कर दी थी कि भाई यहाँ लगभग 25 करोड़ साल पुराने समुद्री फॉसिल्स हैं। और तब से क्या किया, 2015 से ही हमारा जो वन विभाग है उसने फॉसिल्स वाले जो हिस्से हैं उसकी घेराबंदी कर दी और हेरिटेज के रूप में इसको क्या कर दिया, तो विकसित कर दिया। टॉपिक कैसा है, तो सीधा प्री ओरिएंटेड पूछेगा मरीन फॉसिल पार्क कहाँ बन रहा है करके, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ। अब आपको ध्यान होना चाहिए ये कौन सा जिला है, तो ये कोरिया, उसमें एक तहसील मनेन्द्रगढ़। अब मैंने आपको बताया था कोरिया में ही कि एक नदी निकलती है, नदी का नाम क्या है, हसदेव। कहाँ से निकलती है, तो कैमूर चोटी से, हसदेव। क्लियर है ये। इसी की एक सहायक है, नाम है क्या, हसिया, तो ये जो हसिया और हसदेव का जो संगम है, क्लियर है ना? कहाँ गया भैया संगम? ये रहा संगम। वहीं पर आमा खेरवा इलाके में इसको डेवलप किया जा रहा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। चलिए तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है the incredible journey of Kosa. इस पुस्तक का विमोचन किया गया है। तो 15 मार्च 2022 को ये जो बुक है इसका विमोचन किसने किया है? तो हमारे सीएम भूपेश बघेल जी ने। कहाँ पर किया है? तो विधानसभा परिसर में उनका जो कार्यालय है वहां से किया। बुक का नाम क्या है? तो the incredible journey of Kosa. अब ये जो बुक है इसके एडिटर्स कौन-कौन हैं? तो के एन किशोर जो कि एक वरिष्ठ पत्रकार हैं और डॉक्टर राजेंद्र मोहंती, इन्होंने इसको एडिट किया है, संपादित किया है। ठीक है, अच्छा एक चीज आपको बता दूं, ये सीधा प्री का क्वेश्चन है, इसके संपादक कौन है? ठीक है, अब आपको पता है कि हमारे यहाँ पर जो कोसा उद्योग है ये कैसा है, तो बहुत ज़्यादा फेमस है। तो इस बुक के माध्यम से उसको अच्छी खासी उसकी जानकारी हमको मिलेगी और जो नई पीढ़ी है, जो आने वाली जनरेशन्स हैं, उसके लिए ये इस उद्योग के जानकारी की एक भंडार या इस उद्योग से संबंधित इंफॉर्मेशन जो है उसको मिल सकेगा आने वाली जनरेशन्स को, किससे? इस बुक के माध्यम से। इसके अलावा इसमें कोसा के हिस्ट्री के बारे में, कि कोसा किस पद्धति से, किस सिस्टम से निकाला जाता है, कैसे उससे बहुत सारी चीज़ें साड़ी वगैरह जैसे बनाई जाती है, बहुत सारी डिटेल जो है इस बुक से आपको देखने को या पढ़ने को मिल जाएगी। देखने कैसे मिलेगी, टीवी थोड़ी है जी, पढ़ने को मिल जाएगी। ठीक है, तो बेसिकली मैं आपको बता दूं, आपको याद रखना है कि विमोचन किसने किया, यह पहला क्वेश्चन बनेगा। सेकंड है किसने एडिट किया है, संपादित किया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं। तो छत्तीसगढ़ में छह प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र को राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन प्रमाण पत्र मिला है। तो सबसे पहले ध्यान रखना, राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन जो मानक है, नेशनल क्वालिटी अश्योरेंस स्टैंडर्ड, उसका प्रमाण पत्र किसके द्वारा दिया जाता है? तो केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है। क्यों दिया जाता है? कि उत्कृष्ट स्वास्थ्य सेवा या जबरदस्त बेस्ट हेल्थ सर्विसेज और मरीज जो है उनके बेहतर इलाज के लिए दिया जाता है। अब छत्तीसगढ़ के छह प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को मिला है, उसको देखेंगे। उससे पहले ध्यान रखना, जगदलपुर का जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है और मुंगेली जो जिला है उसके अंतर्गत जो लोरमी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है, तो लोरमी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, उसका जो लेबर रूम है और मैटरनिटी ऑपरेशन थिएटर है, प्रसव कक्ष, लेबर रूम और मैटरनिटी ऑपरेशन थिएटर, इसमें भी अच्छी फैसिलिटीज के लिए क्या है, इसको लक्ष्य प्रमाण पत्र मिला है। तो ध्यान रखना, जगदलपुर जिला अस्पताल और लोरमी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का जो प्रसव कक्ष है, लेबर रूम और मैटरनिटी ऑपरेशन थिएटर, इसको लक्ष्य सर्टिफिकेट मिला है। क्यों मिला है? तो वहां पर अच्छी सुविधाएं हैं, <coughs> गर्भवती महिलाओं की अच्छे से देखभाल की जा रही है और डिलीवरी की अच्छी फैसिलिटीज़ हैं उसके लिए। अब एन क्यू ए एस पे आओगे तो इसका प्रमाण पत्र जो स्वास्थ्य केंद्र को मिला है उसमें एक ग्रामीण है जो कि कहाँ पर है, तो ग्राम का नाम है भेलवा फरसा बहार। कौन सा डिस्ट्रिक्ट आएगा? तो जशपुर को जगपुर लिख रहा हूं मैं अभी, देखो जशपुर। और पांच जो है ना वो शहरी है, कौन कौन से? तो Raipur डिस्ट्रिक्ट के अंदर तीन है, एक चंगोरा भाटा है, दूसरा उरला है, तीसरा भनपुरी है। उसके अलावा कोरबा जो डिस्ट्रिक्ट है ना उसमें है ढोढ़ीपारा, और Durg डिस्ट्रिक्ट में क्या है, चरौदा शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र। तो ये छह के नाम आपको ध्यान रखने हैं, अगर डिटेल में चाहे तो पूछ सकता है नाम, क्लियर। उसके अलावा लक्ष्य किसको मिला है, तो इन दोनों का नाम जगदलपुर और लोरमी वाला, ये आपको ध्यान रखना है। टॉपिक कैसा है, तो प्री ओरिएंटेड ज़्यादा है, हालांकि इसको ऐसे में भी यूज़ कर सकते हैं, अगर स्वास्थ्य या हेल्थ के ऊपर ऐसे आए तो बता सकते हैं कि हमारे यहाँ पर हेल्थ फैसिलिटीज़ को ऐसे अवार्ड्स मिल रहे हैं, जिससे पता चलता है कि हेल्थ फैसिलिटीज़ जो है उसका डेवलपमेंट हमारे यहाँ बहुत अच्छे से हुआ है करके। क्लियर है? चलिए तो आज के लेक्चर को एंड करते हैं कुछ क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है सत्य कथन का चयन करिए, उसके बाद आपके सामने ऑप्शंस दिए हैं, देख के ज़रूर बताइएगा मेरे को कमेंट करके। अगला क्या है, तो मैनपाट महोत्सव, ठीक है, तो आप देख सकते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्या है, तो एशिया का सबसे बड़ा समुद्री फॉसिल पार्क कहाँ विकसित हो रहा है, ठीक है, ए बी सी डी चार ऑप्शंस दिए हैं। और फाइनली क्या है, तो है the incredible journey of Kosa, संपादक कौन कौन है, ठीक है। तो आप ये जो क्वेश्चंस हैं इसको अटेम्प्ट करें, कमेंट बॉक्स में बताएं। चलिए तो इस वीडियो को यहीं पर करते हैं एंड, और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.